नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, गुरु ग्रह 30 मार्च को अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं दोस्तों, और ये अपनी स्वयं राशि में स्थित होने जा रहे हैं। गुरु ग्रह 30 मार्च को 8 बजे दिन से धनु राशि में विराजित होने जा रहे हैं और यह आपके लिए जीवन में क्या उपलब्धियां हासिल करवाएंगे, क्या आपके सभी सपने पूरे होंगे, आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, क्या आपको सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। दोस्तों, गुरु ग्रह 22 अप्रैल तक धनु राशि में स्थित रहेंगे। गुरु गोचर हिंदू ज्योतिष में शास्त्र में अहम माना जाता है। नौ ग्रहों में बृहस्पति ग्रह को सबसे शुभ माना गया है। यह संतान, ज्ञान, धर्म और दर्शन का कारक ग्रह माना जाता है और शुभ ग्रह होने की वजह से यह उत्तम फल प्रदान करता है। दोस्तों, गुरु ग्रह को धनु व मीन राशि का स्वामित्व प्रदान है। यह कर्क राशि में उच्च भाव का होता है और मकर राशि में नीच भाव का होता है। कुंडली में बृहस्पति के बलवान होने पर जातक का परिवार, समाज और हर क्षेत्र में प्रभाव रहता है। बृहस्पति के प्रभाव से ही जातक का मन धर्म व आध्यात्मिक कार्यों में भी अधिक लगता है। इसके अलावा जातक को करियर में उन्नति, स्वास्थ्य लाभ, मजबूत आर्थिक स्थिति, विवाह व संतान उत्पत्ति जैसे शुभ कार्य प्राप्त होते हैं। गुरु का गोचर जब हमारी कुंडली में बनता है तभी हमारे शादी के योग भी बनते हैं और अन्य क्षेत्रों में भी हम सफलता प्राप्त करते हैं। आप मीन राशि के जातक हैं तो बृहस्पति देव आपकी राशि और दशम भाव के स्वामी होते हैं और वह आपकी राशि से दशम भाव में गोचर कर रहे हैं, अर्थात अपनी स्वयं राशि गोचर कर रहे हैं। और टेंथ हाउस बहुत ही अच्छा घर माना जाता है, यह कर्म स्थान माना जाता है। इस भाव में गुरु का स्थित होना एक अच्छा संकेत आपको प्राप्त करवाएगा, अर्थात यह शुभ परिणाम आपके जीवन में अवश्य देगा। इस अवधि में आपके निवास स्थान में परिवर्तन हो सकता है, नौकरी के सिलसिले में आप कहीं बाहर भी जा सकते हैं। ऐसे में संभव है कि आपको अपना घर बदलना भी पड़े। यदि आपकी माताजी की तबीयत कुछ समय से खराब चल रही है तो उसमें भी सुधार होगा, क्योंकि सप्तम दृष्टि आपके फोर्थ हाउस पे पड़ रही है गुरु की। इस दौरान आप अपने आप को स्वस्थ भी बहुत अधिक महसूस करेंगे। यदि आप पुरानी बीमारी से बहुत अधिक परेशान हैं तो यह गोचर आपको लाभ की स्थितियां उत्पन्न करवाएगा। धन लाभ होने की भी संभावना इस गोचर के अंतराल आपको होगी। दोस्तों, ऐसे में अचानक आपको पैसे की प्राप्ति हो सकती है। हालांकि दूसरी ओर आपको धन के मामले में सावधानी बरतने की भी जरूरत होगी, इसलिए पैसे के लेन देन के समय आप थोड़ा सतर्क रहे। गुरु गोचर की इस अवधि में आपको पारिवारिक सुख की प्राप्ति होगी और परिजनों के साथ अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएंगे।
गुरु की पंचम दृष्टि आपके धन भाव अर्थात सेकंड हाउस पे पड़ रही है, जिससे आपके मान सम्मान में वृद्धि होने की भी अच्छे योग बनेंगे। कुटुंब के साथ आप अपना अच्छा समय व्यतीत कर पाएँगे। इस समय आप अपने वाणी से भी बहुत अधिक मधुर रहेंगे। इस गोचर के अंतराल गुरु की सप्तम दृष्टि आपके फोर्थ हाउस में हो रही है, जिससे आपके सुख सुविधाओं में वृद्धि होने के भी अच्छे योग बन रहे हैं। आप अपने व्यापार के लिए कुछ नया सामान भी इस समय खरीद सकते हैं और वाहन भी आप नया खरीदेंगे तो वह आपके लिए अनुकूल साबित सिद्ध होगा आपके जीवन के लिए। आप जॉब से विहीन हैं, अर्थात आपको अच्छी जॉब नहीं प्राप्त हो रही है, तो इस गोचर के अंतराल आपको अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी भी प्राप्त होगी। व्यापार में भी आपके वृद्धि के अच्छे योग बनेंगे। यानी कि मीन राशि वाले जातकों के लिए गुरु का गोचर बहुत अधिक अच्छा साबित सिद्ध हो रहा है। उनके सभी सपने पूरे होने के योग बनेंगे इस समय। यह तभी संभव है जब आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत गुरु की अच्छी अवस्था हो, अर्थात यदि वह पीड़ित हो गया है, नीच का हो गया है या फिर सूर्य से अस्त हो गया है, तो इस गोचर का शुभ परिणाम आपको प्राप्त नहीं होगा। उसके लिए आपको उपाय अवश्य करने चाहिए गुरु ग्रह से रिलेटेड। अशुभ गुरु ग्रह को कैसे करें शुभ नामक वीडियो देखकर आप पूरी डिटेल में जान सकते हैं गुरु के उपाय। उसमें मैंने पूरी विस्तृत जानकारी दे रखी है। यदि आप उन उपायों को अपने जीवन में अपनाएँगे तो हंड्रेड परसेंट इस गोचर का आपको शुभ परिणाम आपके जीवन में अवश्य प्राप्त होगा। दोस्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और विश्वास के साथ यदि आप उपाय करते हैं तो हंड्रेड परसेंट उस ग्रह से रिलेटेड हमें पॉजिटिव रिजल्ट हमारे जीवन में अवश्य प्राप्त होता है। दोस्तों, आप यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक ज़रूर करें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और आपके कोई भी सुझाव हो तो कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएँ, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूं। और इस चैनल से जुड़े रहने के लिए इसे आप सब्सक्राइब करके जरूर रखें, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.